पहला क्वेश्चन है, सिक्रीटिन किसके स्रावण को प्रेरित करता है, यानी किसके निर्माण को सिक्रीटिन हार्मोन प्रेरित करता है, ये बताना है। तो इसमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक ऑप्शन सही है। कौन सा ऑप्शन सही होगा? आंसर बताने से पहले आपको बता दें कि यह हार्मोन सबसे पहले खोजा गया था, यानी जो सिक्रीटिन हार्मोन है, सिक्रीटिन सर्वप्रथम खोजा गया हार्मोन है और इसका आंसर होगा डी, अग्न्याशयी रस, यानी अग्न्याशयी रस के स्रावण को प्रेरित करता है। बता दें कि सिक्रीटिन हार्मोन आंत अथवा इंटेस्टाइन के डिओडिनम तथा जेजिनम भाग के द्वारा स्रावित होता है। आंत के किस भाग के द्वारा? डिओडिनम और जेजिनम भाग के द्वारा स्रावित होता है। और आपको बता दें कि इसके अतिरिक्त यह आमाशय की गति तथा स्रावण को बाधित भी करता है। आमाशय की गति यानी स्टमक की गति को और स्रावण को बाधित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्न्याशयी रस के स्रावण को उत्तेजित करने वाला हार्मोन है। अग्न्याशयी रस के स्रावण को उत्तेजित करने वाला हार्मोन बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा बी, सिक्रीटिन हार्मोन अग्न्याशयी रस के स्रावण को उत्तेजित करता है। यानी सिक्रीटिन हार्मोन जो होता है ये अग्न्याशय या पैनक्रियास द्वारा अग्न्याशयी रस जो होता है, जो पैनक्रियाटिक जूस होता है, उसके स्रावण को प्रेरित करता है। मेरे चैनल में अंतःस्रावी तंत्र का फुल वीडियो अपलोडेड है, जिसमें मैंने hormones, सभी hormones को अच्छे से समझाया हुआ है और उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्रीटिन hormones किसके पाचक स्रावण को उत्प्रेरित करता है? जो सिक्रीटिन हार्मोन है किसके पाचक स्रावण को उत्प्रेरित करता है पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा डी, अग्न्याशय। अग्न्याशय के पाचक स्रावण को प्रेरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्रीटिन है क्या है? हार्मोन, विटामिन, एंजाइम और सजीव पदार्थ। तो सभी लोग जान चुके हैं सिक्रीटिन क्या होता है, हार्मोन होता है। पीजीटी 2002 में प्रश्न पूछा गया था ये, और 2013 में पूछा गया, दो बार क्वेश्चन आया सिक्रीटिन है। देखिए सिक्रीटिन पर कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इसमें से अगला क्वेश्चन है इसी सीरीज का, सिक्रीटिन अंतःस्राव उद्दीपित करता है। सिक्रीटिन अंतःस्राव उद्दीपित करता है, ऑप्शन सही होगा इसमें बी, अग्न्याशय को। ये क्वेश्चन टीजीटी 2003 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं में प्राथमिक सूचना वाहक होते हैं। जो जंतु होते हैं इसमें प्राथमिक सूचना वाहक कौन होते हैं? एंजाइम, कोएंजाइम, हार्मोन या सी ए एम पी यानी कैम। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, जंतुओं में प्राथमिक सूचना वाहक hormon होते हैं, यानी ये प्राथमिक रासायनिक संदेशवाहक होते हैं। कैसे हैं? रासायनिक संदेशवाहक होते हैं hormon, और ये जंतुओं के शरीर में सूचनाओं को एक भाग से दूसरे भाग में पहुंचाने का कार्य करते हैं, इसीलिए इनको प्राथमिक रासायनिक संदेशवाहक कहा जाता है। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जंतुओं के शरीर में सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाने का कार्य करते हैं, इसीलिए रासायनिक संदेशवाहक इन्हें कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडीएच hormon की कमी से मूत्र परित्याग पर प्रभाव पड़ता है। यदि शरीर में एडीएच hormon की कमी हो जाए तो मूत्र परित्याग पर प्रभाव पड़ेगा। तो एडीएच क्या है? hormon है, और इसका पूरा नाम क्या है अगर कहा जाए तो एंटी ड्यूरेटिक hormon होता है। एडीएच यानी एंटी ड्यूरेटिक hormon, और ये कहाँ से स्रावित होता है? तो पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है, और पीयूष ग्रंथि को पिट्यूटरी ग्रंथि भी कहा जाता है। आपको बता दें कि इसका आंसर होगा बी, बढ़ता है, यानी एडीएच hormon की कमी से मूत्र परित्याग पर प्रभाव क्या पड़ेगा? मूत्र परित्याग बढ़ता है। कहने का मतलब ये हुआ कि इसके अल्प स्रावण से या कमी से मूत्र परित्याग बढ़ जाता है और यह अवस्था बहुमूत्रता कहलाती है। जैसे पूछा जाए बहुमूत्रता क्या है, तो जब एडीएच hormon की कमी हो जाती है, अल्प स्रावण होता है, कम स्रावित होता है, तो मूत्र परित्याग बढ़ जाता है, उसे ही या उसी अवस्था को बहुमूत्रता कहा जाता है या पॉलीयूरिया कहा जाता है, पॉलीयूरिया। और इस रोग को डायबिटीज इंसिपिडस कहा जाता है। एक बात आपको यहीं पर और बताते चलें, जो एडीएच hormon है अथवा जो एंटी ड्यूरेटिक hormon है, इसे वैसोप्रेसिन hormon के नाम से भी जानते हैं। वैसोप्रेसिन हो सकता है वहां पर वैसोप्रेसिन लिखा हो, एडीएच ना लिखा हो या एंटी ड्यूरेटिक hormon ना लिखा हो, तो यही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैसोप्रेसिन का संबंध होता है किससे? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था कि वैसोप्रेसिन का संबंध किससे होता है, तो इसमें से आंसर सही होगा सी, मूत्र के सांद्रण से, यानी कंसंट्रेशन ऑफ यूरिन। जबकि यहाँ पर डी वाला जो ऑप्शन है मूत्र का डाइल्यूशन, तो इसका मतलब यह हुआ कि मूत्र कम गाढ़ा हो, हल्का हो, पतला हो, तो इससे संबंधित नहीं है, मूत्र के गाढ़े से संबंधित, गाढ़ा यानी सांद्रण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुमूत्र रोग किस hormon की कमी से होता है? जो बहुमूत्र रोग है ये किस hormon की कमी से होता है? तो मैंने अभी बताया था कि बहुमूत्रता क्या है, पॉलीयूरिया क्या होती है, जब एडीएच hormon कम स्रावित होने लगता है, अल्प स्रावण से बहुमूत्रता रोग हो जाती है।
तो यहाँ पर आंसर सही होगा सी, वैसोप्रेसिन। यानी बहुमूत्र रोग किस hormon की कमी से होगा? वैसोप्रेसिन की कमी से। या अगर वैसोप्रेसिन की जगह पर एंटी ड्यूरेटिक hormon लिखा होता तो वो सही होता, या एडीएच लिखा होता तो वो सही होता, क्योंकि ये तीनों एक ही हैं। तो इसका आंसर क्या सही होगा? सी, वैसोप्रेसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे के दुग्धपान के समय स्तन में दुग्ध का निष्कासन करने वाले hormon का नाम बताइए। बच्चा जब दुग्धपान करने लगता है, दूध पीने लगता है, उस समय स्तन से दुग्ध निष्कासन करने वाले hormon का नाम बताना है। आंसर सही होगा डी, ऑक्सीटोसिन hormon. ये क्वेश्चन टीजीटी 2010 में पूछा गया था और इसका आंसर मैंने बताया ऑक्सीटोसिन hormon. आपको बताते चलें कि बच्चे के जन्म के बाद दुग्धपान के समय यानी दूध पीने के वक्त जो स्तनों से दूध निकलता है, इसको कौन उत्प्रेरित करता है? तो ऑक्सीटोसिन नामक hormon उत्प्रेरित करता है और इसी कारण से इस hormon को दुग्ध निष्कासन hormon भी कहा जाता है या मिल्क इजेक्टिन hormon भी बोलते हैं। और यह hormon पश्च पिट्यूटरी द्वारा स्रावित होता है, यानी पिट्यूटरी ग्रंथि से स्रावित होता है। और कहां से? तो पश्च वाली पिट्यूटरी ग्रंथि से, पीछे की तरफ से। और जो प्रोलैक्टिन hormon है ये अग्र पिट्यूटरी द्वारा स्रावित होता है और गर्भावस्था के समय स्तन ग्रंथियों का विकास व उसके पश्चात अर्थात शिशु के जन्म के बाद दुग्ध स्रावण को प्रेरित करता है। यानी स्तन ग्रंथियों का विकास कौन करवाता है? प्रोलैक्टिन hormon करवाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीटोसिन नामक hormon जुड़ा होता है। ऑक्सीटोसिन नामक hormon जुड़ा होता है किससे? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें ऑप्शन सही होगा सी, गर्भाशय की मांसपेशियों के संकुचन एवं दुग्ध के स्राव से जुड़ा होता है। यानी जब बच्चा पैदा होने लगता है तब यही ऑक्सीटोसिन hormon जो होता है ये गर्भाशय की मांसपेशियों को संकुचित करवाता है, जिसकी वजह से बच्चा आसानी से बाहर आ जाता है। और जब बच्चा दूध पीने लगता है तो दुग्ध के स्रावण को भी उत्प्रेरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवजात शिशु से यदि थाइमस ग्रंथि निकाल दी जाए तो जिस कोशिका का निर्माण रुक जाएगा वह है। यानी कोई नवजात शिशु है और उसके शरीर से थाइमस ग्रंथि को निकाल दिया जाए तो ऐसी कौन सी कोशिका है जिसका निर्माण रुक जाएगा? ऑप्शन सही होगा इसमें C, T lymphocyte. T lymphocyte कोशिका का निर्माण रुक जाएगा। आपको बता दें कि लिम्फोसाइट कोशिकाएं प्रतिरक्षा की कोशिकाएं होती हैं, हमारे इम्यून सिस्टम की कोशिकाएं होती हैं और ये दो प्रकार की होती हैं, टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट। तो इसमें बताया गया है कि टी लिम्फोसाइट की जो होती है उसका निर्माण रुक जाएगा, नहीं बनेगी। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि थाइमस ग्रंथि जो है ये प्रतिरक्षा तंत्र के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कौन? थाइमस ग्रंथि। और इस ग्रंथि से थाइमोसिन नामक पेप्टाइड hormon का स्राव होता है। थाइमोसिन नामक पेप्टाइड hormon निकलता है, तो आप थाइमोसिन hormon भी कह सकते हैं। और थाइमोसिन जो hormon है ये प्रतिरक्षी या एंटीबॉडी के उत्पादन को प्रेरित करता है। यदि आप लोग लिम्फोसाइट कोशिकाओं पर यानी टी लिम्फोसाइट बी लिम्फोसाइट जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैमेलियन थाइमस का संबंध मुख्यतः होता है इससे। मैमेलियन यानी जो स्तनधारी होते हैं इनकी थाइमस का संबंध मुख्यतः किससे होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन सही होगा सी, प्रतिरक्षात्मक कार्यों से होता है। अभी मैंने आपको बताया भी है कि जो थाइमस ग्रंथि है, थाइमस ग्रंथि से थाइमोसिन नामक hormon स्रावित होता है और ये प्रतिरक्षा तंत्र के विकास को बढ़ाता है या कह दीजिए कि प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्रीनेलिन hormon बढ़ाता है। एड्रीनेलिन hormon जो है ये बढ़ाता है क्या? चार ऑप्शन दिए गए हैं, हृदय स्पंदन, रक्तदाब, इनमें से दोनों, इनमें से कोई नहीं। आंसर सही होगा सी, इनमें से दोनों, यानी हृदय स्पंदन और रक्तदाब बढ़ाता है। बताते चलें कि एड्रीनेलिन hormon एड्रीनल ग्रंथि के मेड्यूला भाग से स्रावित होता है। जो एड्रीनल ग्रंथि होती है उसके मेड्यूला भाग से स्रावित होता है। अब अगर पूछ लिया जाए कि एड्रीनल ग्रंथि कहाँ होती है, तो जो हमारे वृक्क होते हैं, वृक्क के ऊपरी सिरे पर वो एक चिपकी सी ग्रंथि लगी रहती है, उसे ही एड्रीनल ग्रंथि कहा जाता है। तो एड्रीनल ग्रंथि के मेड्यूला भाग से स्रावित होता है और यह संकटाकालीन परिस्थितियों में, यानी जब संकट की स्थितियां होती हैं उस समय, जैसे कौन-कौन सी हो सकती हैं, दुर्घटना, बेचैनी, डर, पीड़ा आदि में मनुष्य को निर्णय लेने में सहायता करता है। यानी इन घटनाओं में, संकटाकालीन परिस्थितियों में मनुष्य को निर्णय लेने में हेल्प करता है, इसीलिए यह आपातकालीन hormon भी कहा जाता है। यानी एड्रेनालिन hormon को आपातकालीन hormones के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि संकटाकालीन परिस्थितियों में निर्णय लेने में सहायता करता है और यह हृदय स्पंदन की दर एवं सामर्थ्य दोनों ही बढ़ा देता है। जो एड्रेनालिन hormon है यह हृदय स्पंदन की दर को बढ़ाता है, उसकी सामर्थ्य को भी बढ़ा देता है और इससे रक्तदाब, रक्त संचरण तथा नाड़ी स्पंदन दर बढ़ जाती है। बता दें कि ये क्वेश्चन tgt biology 2010 में पूछा गया था। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय स्पंदन को उत्प्रेरित करने वाला hormon है। हृदय स्पंदन को देखिए, उसी पर क्वेश्चन पूछा गया जो मैंने अभी आपको बताया है। तो इसका आंसर होगा सी, एड्रेनालिन hormon हृदय स्पंदन को उत्तेजित करने वाला hormon होता है। टोटल hormones के वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड हैं और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप लोग जाकर के अच्छे से समझ सकते हैं, कहीं से भी प्रश्न पूछा जाए उत्तर दे लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आपातकालीन ग्रंथि कहलाती है? आपातकालीन ग्रंथि कौन सी कहलाती है? तो आंसर सही होगा डी, एड्रीनल ग्रंथि आपातकालीन ग्रंथि कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगरहैंस की दीपिकाएं होती हैं। लगरहैंस की दीपिकाएं क्या होती हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी। अग्न्याशय में अप्रणाल जो ग्रंथियां होती हैं ये लगरहैंस की दीपिकाएं होती हैं। बताते हैं कि अग्न्याशय या पैनक्रियास एक मिश्रित ग्रंथि है। जो अग्नाशय है ये एक मिश्रित ग्रंथि होती है। इसमें अंतःस्रावी यानी इंडोक्राइन तथा बाह्यस्रावी यानी एक्सोक्राइन दोनों भाग होते हैं, इसलिए इसको क्या कहा गया है? मिश्रित ग्रंथि कहा गया है। इसके अंतःस्रावी भाग में अप्रणाल ग्रंथियां होती हैं और इनके समूह को लगरहैंस की दीपिकाएं कहा जाता है। इनके समूह को क्या कहते हैं? लगरहैंस की दीपिकाएं कहा जाता है। और इनके द्वारा इंसुलिन, ग्लूकागॉन नामक हार्मोन स्रावित होते हैं। यानी लगरहैंस की दीपिकाओं से कौन स्रावित होता है? दो हार्मोन, इंसुलिन और ग्लूकागॉन नामक हार्मोन स्रावित होते हैं। इंसुलिन की कमी हो जाए तो क्या होगा, ग्लूकागॉन की कमी हो जाए तो क्या होगा, अधिकता से क्या होगा, आप लोग इस पर जरूर सोचिएगा और आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिनियल है, पिनियल क्या है? तो इसका आंसर होगा बी, पिनियल एक अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। अंतःस्रावी ग्रंथि बता दें कि पिनियल ग्रंथि अग्र मस्तिष्क में पृष्ठीय भाग में स्थित होती है। जो हमारा मस्तिष्क है उसके अग्र मस्तिष्क में पृष्ठीय भाग में स्थित होती है, जो मेलेटोनिन नामक हार्मोन का स्रावण करती है। जो पिनियल ग्रंथि है किस हार्मोन का स्रावण करेगी? मेलेटोनिन नामक हार्मोन का स्रावण करती है। और यह हार्मोन हमारे शरीर की दैनिक लयबद्धता का नियमन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिट्यूटरी अथवा पीयूष ग्रंथि को कौन नियंत्रित करता है? जो पिट्यूटरी है अथवा पीयूष ग्रंथि है इसे कौन नियंत्रित करता है? पीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, हाइपोथैलेमस नियंत्रित करता है। बता दें कि पिट्यूटरी ग्रंथि का नियंत्रण हाइपोथैलेमस के अधीन होता है और इसीलिए पीयूष ग्रंथि को या पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। तो पीयूष ग्रंथि कहो या पिट्यूटरी ग्रंथि कहो या मास्टर ग्रंथि कहो, एक ही बात होती है। और हाइपोथैलेमस को सर्वोच्च मास्टर ग्रंथि कहते हैं, सर्वोच्च मास्टर ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्न्याशय स्रावित करता है। अग्न्याशय क्या स्रावित करता है? तो अग्न्याशय में जो लगरहैंस की दीपिकाएं पाई जाती हैं ये चार प्रकार की होती हैं। ये कोशिकाएं चार प्रकार की होती हैं और वो चारों प्रकार की कोशिकाएं अलग-अलग hormones का स्रावण करती हैं। लेकिन यहाँ पर आंसर होगा सोमैटोस्टैटिन। जो अग्न्याशय है ये क्या स्रावित करेगा? सोमैटोस्टैटिन नामक हार्मोन स्रावित करता है। और बता दें कि अलग-अलग कौन सी जो चार प्रकार की मैंने बताया था अभी, अल्फा, बीटा, गामा और पीपी कोशिका या एफ कोशिका कह लीजिए। तो जो अल्फा है ये ग्लूकागॉन नामक हार्मोन का स्रावण करती है, जो बीटा है ये इंसुलिन का स्रावण करती है, और जो गामा या डेल्टा है इससे सोमैटोस्टैटिन का स्रावण होता है, सोमैटोस्टैटिन का। और जो पीपी कोशिका या एफ कोशिका होती है इससे पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन का स्रावण होता है। तो चारों मैंने बताए हैं, कोई भी ऑप्शन में लिखा हो वो आप बता देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकागॉन हार्मोन स्रावित होता है। ग्लूकागॉन हार्मोन किसके द्वारा स्रावित होता है? टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, लगरहैंस की दीपिकाओं की अल्फा कोशिकाओं से ग्लूकागॉन नामक हार्मोन स्रावित होता है। तो इस पर बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, अच्छे से आप लोग नोट्स तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूरोहाइपोफाइसिस स्रावित करता है। न्यूरोहाइपोफाइसिस क्या स्रावित करता है? टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, ऑक्सीटोसिन तथा वैसोप्रेसिन हार्मोन स्रावित करता है। बता दें कि पीयूष ग्रंथि अर्थात पिट्यूटरी ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि मुख्यतः अग्र या कह लीजिए कि एंटीरियर तथा पश्च या कह लीजिए कि पोस्टीरियर भागों में बटा होता है। जो पिट्यूटरी ग्रंथि है अग्र और पश्च भागों में बटी होती है। अग्र भाग को एडिनोहाइपोफाइसिस कहा जाता है और पश्च भाग को न्यूरोहाइपोफाइसिस कहा जाता है। अग्र भाग को क्या कहते हैं? एडिनोहाइपोफाइसिस, और पश्च भाग को न्यूरोहाइपोफाइसिस कहा जाता है। तो न्यूरोहाइपोफाइसिस भाग से स्रावित होने वाला हार्मोन ऑक्सीटोसिन तथा वैसोप्रेसिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन उत्पन्न होता है, और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को एफ एस एच शॉर्टकट में कहते हैं, एफ एस एच ये उत्पन्न होता है किससे? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, अग्र पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। मैंने अभी बताया था कि पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि दो भागों में बटी होती है, अग्र और पश्च। तो उसी में से ये हार्मोन पूछा गया था कि फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन उत्पन्न होता है किससे? तो अग्र पीयूष ग्रंथि से उत्पन्न होता है, यानी बी वाला ऑप्शन सही होगा। आपको बता दें कि अग्र पीयूष ग्रंथि से कई सारे हार्मोन स्रावित होते हैं। कौन कौन से? वृद्धि हार्मोन या ग्रोथ हार्मोन शॉर्टकट में कहा जाता है जी एच। इसी तरह से थायराइड उत्प्रेरक हार्मोन या टी एस एच और एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन या A C T H, prolactin hormone या P R C gonadotropic hormone, follicle stimulating hormone यानी एफ एस एच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन यानी एल एच। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।